विडियो के नहीं लोग बात करना है तो आप लोग अपना डिसीजन का भी भी रिग्रेट नहीं करोगे बहुत चोटी से रिक्वेस्ट है कि हर 10 लोगों में से जो भी लोग इस वीडियो को देखते हैं गर 500 लोग इस वीडियो को देखते हैं तो आप 50 लोग तो उसमें से कोई भी सब्सक्राइब कर सकते हैं बहुत चोटी से रिक्वेस्ट है बाकी सब आप लोगों के हाथ में और तो नीचे description में telegram का link दिया हुए देखो side में यहां लिखा हुए देखो join telegram now and follow me on twitter दोनों के links नीचे दिये हुए trust me अच्छा content आते है and you will not regret it start करते हैं हम लोग यहां पर bank nifty के साथ कल की वीडियो में आप लोगों को बता है था इंट्रेस्टिंग चीज किया थी कि बैंक निफ्टी जो है अपने मिडल चानल से बाउंस लेने का ट्राई कर रहा था और हम लोगों ने बात बोली थी कि अगर यह मिडल चानल कैसे भी करके तूट जाता है तो हमको जो बैंक निफ्टी है वो तुवर्ट्स 35,000 की तरफ जाता हुआ दिखेगा लखी ली वो चानल नहीं तूटा नीचे की साइट को आज हम लोको महां से बाउंस देखने को मिलेगा कि यहां से एक बाउंस देखने को मिलेगा and we did see a bounce जो की बहुत अच्छा था अपने बॉटम चे करी परी 200 पहुंच का बाउंस था अब यहां से आगे क्या हो सकता है देखो अब सिंस है तो चानल का बॉटम यही यहां से यह इस उबर वाली ट्रेंड लाइन से रिजेक्ट होकर नीचे आ सकता है and then bounce ले सकता है या फिर यहां से continuously bounce ले सकता है so you never know but हाँ जो भी इस राली का बॉटम होगा वो यह नीचे वाली जो पिंक लाइन है इसी के along ही होगा अच्छा अगर आप लोगो कल के दिन के लिए इसे लांग कर रहा है तो I think 17,560 का level is perfect to long क्योंकि लिए मिलेगा इस चैनल का हाई जो है अभी परी पहां से 100 points उपर है तो वो मोटा मोटा हम लोगो देखने के लिए easily मिल सकता है नीचे की side पर हम लोग बात करें तो 17,420 अगर नीचे को तूटेगा तो I am pretty positive कि this is a very crucial level और इसके नीचे हमको 100-500 points की instant fall देखने के लिए मिल सक है short करने के लिए आप देखो यह लेवल ही comfortable है इस level के अलावा कोई level I really don't think is comfortable enough right now for bank ठीक है long however हम लोग दो चीज़ा है लगो या तो आज के हाई टूपने का वेट कर सकते है या फिर हम इस overall breakout का वेट कर सकते है जो की आएगा 37,750 के अगर 37,750 का breakout आ गया guys trust me आपको वहां से इंट्राडे 500 का movement देखने को मिल जाएगा and I think within two to three days वहां से 1000-1000 का हम लोगो points या आप बोल सकते हो इसको short covering का वो एक crucial level रहने वाला है जहांसे short cover होते हो दिखेंगा बहुत massive movement I think 39,000 की तरफ आना चाहिए तो यह आप लोग इंदर patience आप bank nifty की इन दो levels का weight करो देखो मैं मानता हूं कि 400-500 points थोड़ा दूर है but market volatile है और volatile markets मार्केट आपको पता है जब तो बहुत अच्छी movement आते है right guys so I really don't think इसके अलावा कुछ और add करने को है जब तक parallel channels है हमारे पास हम लोग इसी के along चलते रहेंगे जब breakout आएगा तो नया bias देखेंगे right that's it was it for this video जाते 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 अगेन अपने उससे request रिक्वेस्टे वीडियो को like करना चाहां को subscribe करना and join telegram and twitter link is in the description as you as the fix one तक तक के रिए stay healthy stay safe